Hello everyone, good evening. इस वीडियो में RO ARO के बारे में बात करने वाला हूँ। So if you are preparing for RO ARO exam, जो कि आपका कुंभ के बाद एक्सपेक्टेड है, संभावित है, अभी फाइनली कंफर्म कुछ भी नहीं हुआ है, वो आपको आयोग ही बताएगा, लेकिन आप उसके हिसाब से तैयारी करना है। तो अगर आप RO ARO के एग्जाम के लिए सीरियस हैं, अच्छे से तैयारी करके चीज़ों को करना चाहते हैं, निकालना चाहते हैं एग्जाम को, तो मैं एक इनिशिएटिव शुरू करने वाला हूँ फिर से। ये पहले भी चला है, बहुत हेल्पफुल रहा है, बट क्योंकि अब RO ARO के लिए आपके पास एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, तो इसलिए ये अगेन इसको शुरू किया जा रहा है। TELEGRAM CHANNEL है Anuj Chaturvedi Official, मेरा जो चैनल है उसको आप ज्वाइन कर लीजिएगा। कल से यानी कि मंडे से, यानी कि संडे से, यानी कि 8 दिसंबर से मैं वहाँ पर पिक्स का रिवीजन दोबारा से शुरू करवाने वाला हूँ। जो इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं, जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, जो भी इंपॉर्टेंट थीम है, जिनसे आपके RO ARO के प्री के एग्जाम में चीज़ें पूछी जा सकती हैं, उनको मैं वहाँ पर शेयर करने वाला हूँ। ठीक है, ये अब आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि अगर आप इस एग्जाम के लिए, इस अपॉर्चुनिटी के लिए सीरियस हो, लगे हुए हो लगातार, तो आप उन चीज़ों को तैयार करते रहो। एक जो इंपॉर्टेंट इसमें कैच है वो ये है कि जब भी कभी मैं इस तरीके से कोई चीज़ शेयर करता हूँ तो उसमें कई बार होता है कि काफ़ी जो लोग हैं वो ये चीज़ पूछते हैं कि ये किस सोर्स का है, किस बुक का है, you know सारी चीज़ें। वैसे तो उसमें चीज़ दिख जाती है कि ये कौन सी बुक है, क्या है, बट वहाँ पर मैं बहुत से लोगों को ये चीज़ नहीं बता पाता हूँ कि ये किस सोर्स से लिया गया है या कौन सी किताब है। उसके पीछे देखिए एक रीज़न ये भी है कि मैं 2 4 10 20 लोग को तो बता सकता हूँ, बट मैं हज़ारों को नहीं बता सकता। पहली चीज़ तो ये। सेकंड चीज़ ये है कि आपको मटीरियल चेंज नहीं करना है। अगर मटीरियल ही चेंज करना होता तो मैं आपको किताब बता देता, या आप एक्स वाई जेड कहीं भी जगह से, किसी भी जगह से सोर्स सुन लेते, या आपके पास होता और आप उसको ले लेते, पढ़ लेते। गेम वो नहीं है। आपको टॉपिक्स और थीम्स जो आयोग जिनसे क्वेश्चन पूछता है, जो इनकी फेवरेट चीज़ें हैं, जिनसे क्वेश्चन के आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, उनको पढ़ना होता है, उनको फिल्टर करना होता है। तो वो काम मैं वहाँ पर कराता हूँ। तो अगर आप उन चीज़ों को जो मैंने टॉपिक्स या थीम दिए वहीं के वहीं पढ़ लेंगे तो आपको पता नहीं लगेगा, लेकिन ऐसे चलते फिरते टेलीग्राम स्क्रॉल करते हुए आप काफ़ी काम की चीज़ों को पढ़ना सीख जाएंगे और आपको पता रहेगा कि जो इतनी सारी चीज़ें दी गई हैं उसमें ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैं वहाँ पर फिल्टर करा देता हूँ प्रॉपर कि इसमें देखो ये इस तरह से आया हुआ है। तो वो चीज़ आपकी कहने को देखने में 1-2 मिनट की है, एक नॉर्मल फोटो है, लेकिन उस फोटो को अगर आपने समझ लिया, उसमें जो चीज़ दी है उसको आपने अगर पढ़ लिया, तो आपकी चलते फिरते तैयारी होती रहेगी। और जो टाइम आपका वेस्ट हो रहा है इधर उधर सोशल मीडिया पर, कि आपने मोबाइल खोला, उसमें आप थोड़ा सा आपने इंस्टा यूज़ कर लिया, थोड़ा सा आपने यूट्यूब वीडियो, एक कोई काम का देखना था आपने 4 देख लिए, आप किसी और टे-, टेलीग्राम पर चले गए, आपने किसी चैनल पर चले गए, वहाँ से आप स्विच कर गए और आप कुछ और देखने लगे। तो ये जो हैबिट है, ये आपकी जो खराब हैबिट होती है जिसमें आप पढ़ाई नहीं करते हो, वो कहीं ना कहीं आपका टाइम यूटिलाइज होना शुरू हो जाएगा। तो आप चैनल ज्वाइन कर लेना, कल से संडे से आपको वहाँ पर मैं कुछ ना कुछ चीज़ें डाल दिया करूँगा। अच्छा, बहुत से लोग ऐसे हैं जिनका RO ARO के बीच में यूपी पीसीएस का भी एग्जाम है, तो उन, उस टाइम पर 1-2 दिन के लिए, 3 दिन के लिए हो सकता है कि वो चीज़ थोड़ा सा ब्रेक हो, यानी कि 21 को, 22 को और, अ, 23 को, या 21-22 को सिर्फ। फिर उसके अलावा ये रोज़ चलेगा, ठीक है। वो मैं उसमें कभी-कभी आपको 3 चीज़ें भी दूंगा, कभी आपको 5 चीज़ें भी दूंगा, कभी-कभी आपको एक भी नहीं दूंगा। वो मैं रिवीजन आपका अपने हिसाब से करवाता रहूँगा, सो that जितना आप कर पा रहे हो, आप जैसा आउटपुट बताओ आपका आएगा, जैसा आप बताओगे कि हाँ ठीक है अभी आपका रिवीजन अच्छा चल रहा है, अभी टाइम नहीं मिल पा रहा है, अभी यहाँ पर सही चल रहा है, अकॉर्डिंगली मैं कम ज़्यादा करता रहूँगा। लेकिन अगर उसको आपने ज्वाइन कर लिया और उसको आप वहीं के वहीं पढ़ते रहे, तो मैं ये आपको एश्योर कर रहा हूँ कि एग्जाम तक, जब तक आपका प्रीलिम्स एग्जाम होगा, एक भी टॉपिक आपका ऐसा छूटेगा नहीं जो इंपॉर्टेंट है और आपने तैयार नहीं किया है। बट ये आपकी अब सिंसियरिटी पर, आपकी सीरियसनेस पर डिपेंड करता है कि आप उसको सीरियसली लेते हो या नहीं। अगर आप हल्के में लोगे, आप सोचोगे बस ये कोई चीज़ ऐसे ही इसमें दी है तो फिर काम नहीं बनेगा। मैंने अगर सेंसस का डेटा दिया, उसमें जो चीज़ें मैंने बताई कि यार ये इंपॉर्टेंट है, उसको आप देख लो। अगर रिसर्च सेंटर कोई यूपी के हैं, अगर यूपी की कोई सॉइल प्रोफाइल है, अगर कोई एक्सपोर्ट का सेंटर है, इंपोर्ट का सेंटर है, कोई अगर नए इंस्टीट्यूट बन रहे हैं, कहीं अगर कहीं पर कोई करंट अफेयर्स की चीज़ है, अगर मैंने शेयर की है तो इसका मतलब कि वो दस चीज़ों में से सौ चीज़ों में से कोई एक चीज़ है जो इंपॉर्टेंट थी वो मैंने शेयर की है। तो अगर आप उस चीज़ को समझते हैं तो आप उसको वहीं का वहीं तैयार करिए, आपको इसका बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। इस ये आपको बाकी के जो आपके कॉम्पिटिटर्स हैं, जो अदर कैंडिडेट्स हैं, उन, उनसे लीड दिलाने में बहुत हेल्प करेगा। और ये चीज़ बहुत ट्राई एंड टेस्टेड है। मैंने पहले भी इस चीज़ को दो से तीन बार इंप्लीमेंट किया हुआ है। जब आपका ग्यारह फरवरी को एग्जाम हुआ था तब भी किया था, यूपी पीसीएस के लिए भी लगातार ये चला था, और पिछले साल तो बहुत ज़्यादा इस चीज़ ने ग्रोथ करवाई थी लोगों की। तो इसलिए अब ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। इस टाइम पर कई बार मोबाइल से जो चीज़ें आप पढ़ लेते हो, जो आप लैपटॉप से चीज़ें पढ़ लेते हो, जो चलते फिरते चीज़ें आप पढ़ लेते हो ना सर्दी के मौसम में, वो बहुत हेल्प करती है, इसलिए ध्यान रखना। और इसमें सारे सेक्शंस होंगे, तो जो टॉपिक जो चीज़ आपको वहाँ दी गई, आप मटीरियल या बुक चेज ना करें, क्योंकि आप अगर वो लेंगे तो फिर आपके पास वो you know एक पूरा मेज भर जाएगी आपकी, आप उसको रख नहीं पाओगे इतना, क्योंकि हर जगह से डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें होंगी। अब मेरे पास किताब भी बहुत ज़्यादा है, मेरे पास चीज़ें भी बहुत ज़्यादा हैं, मैं उसमें से फिल्टर करके काम की चीज़ आपको दे दूंगा, तो आपको लेना भी नहीं पड़ेगा वो सोर्स, और आपका कहीं ना कहीं वो जो टॉपिक है, वो जो चीज़ है, वो आपकी तैयार भी हो जाएगी और बता भी दिया जाएगा कि देखो इसमें ये इतनी चार सौ पन्ने की मोटी किताब है, बट इसमें से केवल ये चीज़ काम की है, इसमें ये टॉपिक दो टॉपिक बहुत अच्छे दिए, वो दो टॉपिक आपको दे दिए गए। ऑल्सो इस बार मैं हिंदी की चीज़ भी शेयर करूंगा, सो that Hindi के जैसे अगर पांच पर्यायवाची बहुत इंपॉर्टेंट है, उनमें से आने के चांसेस हैं, तो वो मैंने पांच शेयर कर दिए। उनको आप एक शब्द का जो पर्यायवाची है उसके भी जैसे मान लो बहुत सारे होते हैं ना, एक के बीस बीस पच्चीस पच्चीस होते हैं, तो जिसके मान लो दस पंद्रह बहुत इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको हाईलाइट करके बता दूंगा कि यार इसके ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको देख लेना। तो जैसे किसी एक शब्द के मान लो अग्नि है, अब अग्नि के मान लो तीस दिए हैं, तो तीस रटने की जरूरत नहीं है, तीस में से कुछ पंद्रह या बीस ऐसे हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसमें से पांच ऐसे हैं जो मतलब आते ही आते हैं, तो वो आपको याद रखने हैं, वो अक्सर आपके ऑप्शंस वगैरह में आपको देखने को मिल जाते हैं। और ये छहों टॉपिक का रहेगा हिंदी के प्रीलिम्स के लिए। इसके अलावा जो आपका बाकी के जो सब्जेक्ट्स हैं जैसे history, geography, polity, economy, science, environment, agriculture का पोर्शन बहुत अच्छे से आता है RO ARO में, तो वो भी आपको मैं बताऊंगा। यूपी स्पेशल है, सेंसस है, तो ये सारे सब्जेक्ट्स को कवर किया जाएगा। तो ये मतलब अब जो चीज़ है ये अनवरत चलती रहेगी, मतलब अब ये रुकने वाली नहीं है, ये एग्जाम तक चलती रहेगी। बीच में थोड़ा बहुत कम ज़्यादा हो सकता है कि कभी मैंने आपको चार फोटो दी, कभी मैंने आपको दो ही दी, कभी मैंने आपको छः दे दी, इस तरह से मैं करता रहूँगा, because जैसा आपका आउटपुट आएगा, क्योंकि आप लोग बताते रहते हो, तो जैसा मेजोरिटी बताती है उसके अकॉर्डिंग मैं उसको कम या ज़्यादा करता रहूँगा, वो बैलेंस आउट हो जाएगा, वो इतनी बड़ी कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन वो चीज़ को तैयार करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अब चारों फ्रंट पे आपको अटैक करना पड़ेगा। सिर्फ ये नहीं होगा कि आप लेकर के एक चीज़ बैठे हो। और जो टारगेट्स हैं, सूर्या बैच के जो टारगेट्स हैं आप जान रहे होगे, वो फ्री है। बहुत से लोग कंफ्यूज होते हैं इस चीज़ से कि वो कैसे ज्वाइन करना है, क्या करना है। मेरा जो TELEGRAM CHANNEL है Anuj Chaturvedi Official, वहाँ पर डेली रात में मैं टारगेट्स देता हूँ, ग्यारह बारह एक बजे के आसपास रात में कई बार दे देता हूँ, लेकिन मैं दे देता हूँ, कभी कभी अर्ली मॉर्निंग दे देता हूँ, बट वो टाइमली आ जाता है।
उसको आपको ज्वाइन कर लेना है ग्रुप को और वो टारगेट्स को आपको फॉलो करना है। उसमें प्रायोरिटी बेसिस पे चीज़ें चल रही हैं और इसको पंद्रह बीस दिन ऑलरेडी हो चुके हैं, तो लोग ऑलरेडी उसमें लीड बना चुके हैं, वो पढ़ाई कर रहे हैं। और मैं पहले भी तीन बार क्योंकि टारगेट्स चलवा चुका हूँ, फ्री इनिशिएटिव रहे हैं हमेशा से, तो उसके थ्रू लोगों ने तीन बार ऑलरेडी रिवीजन किया हुआ है चीज़ों का, सिलेबस को रिवाइज कर चुके हैं तीन बार तो मेरे साथ, बाकी अपना उन्होंने जो पढ़ाई की हो, कहीं से कुछ लिया हुआ हो, तो वो उनका अपना पर्सपेक्टिव है। तो अगर आप अभी भी करना चाहते हो, आपने तैयारी नहीं की है जीरो से, कुछ नहीं कर सकते हो, तो कम से कम वो फ्री इनिशिएटिव जो है वो आप ही के लिए है, उसको ज्वाइन करिए, उन टारगेट्स को फॉलो करिए। वो फॉलो करेंगे, आप देखेंगे एक महीने के अंदर आपने उतनी चीज़ें तैयार कर ली हैं जो आप अगर ऐसे रैंडमली करते हो तो नहीं कर पाते। ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, आप इनको ध्यान रख सकते हैं। उसके अलावा यूट्यूब पर वीडियो अब लगातार आते रहेंगे। यूपी पीसीएस का पेपर हो जाएगा तो जो सुबह वीडियो आया करेगा वो RO ARO का होगा, और अभी जब तक यूपी पीसीएस का पेपर नहीं हुआ है तब तक रात में जो वीडियो आपको देखने को मिलेगा वो RO ARO related ही होगा। और फिर एग्जाम तक लगातार आपका RO ARO का लेकर के एक वीडियो आपको बनाया जाएगा, बताया जाएगा, और उसमें कायदे की चीज़ कोई ना कोई इंपॉर्टेंट जो आपकी प्रिपरेशन में आपको हेल्प करेगी वो आपको बताई जाएगी, आपका वैल्यू एडिशन करवाया जाएगा। तो इसलिए लग जाइए, एक भी दिन सर्दी का ठंड का वेस्ट नहीं होना चाहिए। शाम को रात में सोने से पहले आपके पास खुद के लिए अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए कि यार पूरे दिन में क्या किया है मैंने, क्या अचीव किया है मैंने। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। Anuj Chaturvedi Official, thank you, वहीं मिलते हैं।